नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YT Education में। बिहार दरोगा की मुख्य परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन सभी अभ्यर्थियों के लिए आज सेट नंबर 100 है और सेट नंबर 100 है तो इसलिए कुछ इंपॉर्टेंट भी है। जी हाँ, आज 100 क्वेश्चन लेकर आए हैं आपके लिए, लेकिन यहाँ पे कट ऑफ जो है 75 का रखा है मैंने, 75 पार कीजिएगा। लेकिन यहाँ पे YT Education का एक क्वालिफाइंग कट ऑफ भी है जो कि आपको 50 यानी कि अर्धशतक तो लगा के जरूर जाइएगा, 50 क्वेश्चन सही जरूर कीजिएगा क्योंकि क्वेश्चन का पैटर्न भी टफ है और आज का पेपर भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में बनने की संभावनाएं भी ज़्यादा हैं। मेरे साथ जुड़े हुए छात्र हैं जो कि बीपीएससी की तैयारी भी कर रहे हैं, वो लोग भी इस वीडियो को देख सकते हैं, अन्यथा जो भी कैंडिडेट ईएसआई या एएसआई का फॉर्म भरे हैं वो भी छात्र इस वीडियो को देख सकते हैं। लगातार हम लोग शाम को 8 बजे आपके साथ जुड़ रहे हैं। सुबह का वीडियो देखिए नहीं दिया जा रहा है कुछ कारणों से, लेकिन वो वहाँ पे जल्दी ही एक नया वीडियो, एक नए एग्जाम की तैयारी के लिए हम लोग आपके साथ जुड़ने वाले हैं। तो प्लीज़ बी प्रिपेयर और हमारे साथ जुड़े रहिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिए। और लगाते हैं सेट नंबर 100 आज के इस सिनारियो में। पहला क्वेश्चन देखने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबा के। चलिए आ चुका है आपके सामने पहला प्रश्न। ब्रिटिश सरकार ने जिन्हें सर की उपाधि दी थी, जी हां, सम्मानित किया है भारत सरकार ने, भारत रत्न से अलंकृत किया है उन्हें। वे स्वतंत्र भारत के अनेकों अनेक पुलों और बांधों के निर्माता भी हैं। जी हाँ, उन्होंने मैसूर विश्वविद्यालय की स्थापना भी की है। वे कौन हैं, चलिए उनका नाम बताइए। इतने महान व्यक्ति हैं जिनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। जी हाँ, याद रखिएगा, जिनका उत्तर यहाँ पे बी आ रहा है दोस्तों, मोक्षगुंडम वै विश्वेश्वरैया, नोट कर सकते हैं, एम विश्वेश्वरैया, नाम आप लोगों ने सुना ही होगा। बी जिनका उत्तर सही आ रहा है करेक्ट कर लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 पे चलते हैं और हर क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में चाहिए हमें। ये मेहनत हमारी आप तक जा रही है तो इसको सफल जरूर बनाएंगे। कमेंट कीजिएगा ज्यादा से ज्यादा लोगों, ठीक है। ड्यूज शब्द, देखिए ये ड्यूज वर्ड जो है ना किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट से है? नहीं, क्रिकेट तो ऑप्शन में ही नहीं है। बिलियर्ड से है, हॉकी से है, टेनिस से है या ब्रिज से है, या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से एक से अधिक ऑप्शन वाला भी है यहाँ पे। आंसर कीजिएगा। देखिए it's a C is the right answer, बिल्कुल टेनिस से है दोस्तों, नोट कर सकते हैं। हर क्वेश्चन का आंसर सिर्फ देना है आज यहाँ पे आप लोगों को, इसलिए फटाफट करते हैं। आज कोई डिस्क्रिप्शन नहीं है, लेकिन टेस्ट देना है आपको यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 3 पे चलते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से किस राज्य की राजकीय भाषा अंग्रेजी है? चलिए ये तो क्वेश्चन मैं बहुत बार बताया हूं ना, और ये क्वेश्चन पूछा भी गया है बीपीएससी में। आंसर कीजिएगा दोस्तों, नागालैंड। नागालैंड की राजधानी कोहिमा होती है क्या? जी हाँ, बिल्कुल आंसर करेंगे, D is the right answer. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 पे चलते हैं। कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस वन जीवन प्राणी के लिए प्रसिद्ध है?
ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है एग्जाम में। कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस वन्य जीवन प्राणी के लिए प्रसिद्ध है? दोस्तों यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन दिए जा रहे हैं ये एक्सपेक्टेड हैं आपके आने वाले परीक्षा के लिए और इम्पोर्टेंट भी है ये क्वेश्चन आंसर जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, इसलिए लगातार जुड़े रहिए और आंसर करते रहिए। एक बार प्लीज वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान इनमें से कहाँ पे है? तो उन उत्तर कीजिएगा दोस्तों। जी हाँ, it's not in the option. जी हाँ, आंसर क्या करेंगे, किसके लिए, किस प्राणी के लिए है, तो वो प्राणी का नाम ही नहीं दिया गया है। कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए फेमस है, तो यहाँ पे आंसर क्या करेंगे, E is the right answer. जी हाँ, नोट कर सकते हैं, उपयुक्त में से कोई नहीं, अन्यथा इनमें से एक से अधिक। तो आपको मैं बता देना चाहता हूँ दोस्तों, यहाँ पे एक सींग वाला गेंडा मिलता है इसलिए, और जंगली सुअर भी मिलते हैं इसलिए, और एक से ज़्यादा आंसर हो गया इसलिए ई आंसर होगा। उपयुक्त में से कोई नहीं यहाँ पे लगा सकते हैं। अगर ये दोनों दिया रहता आंसर एक साथ, जंगली सुअर और एक सींग वाला गेंडा, तो आप यहाँ पे आंसर ए कर सकते थे, अगर एक साथ कभी दिया रहा तो, इसलिए यहाँ पे ई लगाइएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं अथवा उपयुक्त में से एक से अधिक ऑप्शन है इसके आंसर के। तेंदुआ भी मिलता है वहां पे, ठीक है, कांजीरंगा में। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव, एक दिसंबर किस विश्व दिवस के रूप में मनाया जाता है? चलिए दोस्तों आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे फटाफट, और जितने आंसर आप लोग यहाँ पे करेंगे उतना ही आपका फायदा होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर करेंगे दोस्तों। एक दिसंबर विश्व रूप में किस किस दिवस को मनाया जाता है? तो आंसर याद रखिएगा, इट्स एड्स दिवस। नोट कर लीजिएगा, C is the right answer. एक दिसंबर एड्स दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं, लाल सीसा को बोलचाल की भाषा में क्या कहा जाता है? चलिए आंसर करेंगे, लाल सीसा को बोलचाल की भाषा में क्या कहा जाता है? बिल्कुल, जिनका उत्तर आ रहा है दोस्तों जल्दी से फटाफट आंसर करेंगे यहाँ पे, इट्स अ सिंदूर। नोट कर सकते हैं दोस्तों। जी हाँ, आंसर क्या करेंगे, इट्स अ बी सिंदूर कहते हैं लाल सीसा को, क्या कहते हैं दोस्तों यहाँ पे, सिंदूर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं। भारत संघ का भाग होने के से पहले गोवा किसका भूभाग था? चलिए आंसर करेंगे दोस्तों, इस पे किसका शासन था ये पूछा गया यहाँ पे एक तरह से क्वेश्चन पर, ठीक है। देखिए यहाँ पे पुर्तगालियों का शासन था, ठीक है, याद रखिएगा। गोवा जो है, गोवा के बारे में थोड़ा सा विश्लेषण जरूर रखिएगा आप लोग, क्योंकि उन्नीस सौ सतासी तीस मई को ये जो राज्य है हमारे देश भारत में आकर मिला है। जी हाँ दोस्तों, ये भारत का दक्षिणी पश्चिमी राज्य है जो गोवा है, बहुत छोटा राज्य है। इसकी राजधानी पणजी होती है और इसका सबसे बड़ा शहर है वास्को द गामा, वहाँ के शहर में, ठीक है दोस्तों, नोट कर सकते हैं। यहाँ पे कोंकणी भाषा भी बोली जाती है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट पे चलते हैं दोस्तों। चलिए आंसर करेंगे यहाँ पे दोस्तों जल्दी से, विश्व तंबाकू निषेध दिवस की स्थिति को मनाया जाता है। चलिए आंसर करेंगे, बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों, विश्व तंबाकू दिवस 31 मई। आंसर कीजिएगा यहाँ पे A is the right answer, जिनका उत्तर ए आ रहा है आंसर करेक्ट कर लेंगे। 31 मई को मनाया जाता है। देखिए अगर यहाँ पे आपको मैं बता दूं कि यहाँ पे इस बार 2020 का जो थीम था कि लोगों को, युवाओं को जागरूक करना, जी हाँ, जो भी तंबाकू पदार्थ का सेवन करते हैं उनको जागरूक करना, उनको इन सभी चीज़ों से दूर रखना, निकोटीन की सेवाओं पे प्रतिबंध लगाना इस साल का थीम रखा गया था। क्वेश्चन नंबर 9 पे चलते हैं। राष्ट्रीय डाक टिकट संग्रहालय की स्थापना कहाँ की गई थी? राष्ट्रीय डाक टिकट संग्रहालय की स्थापना कहाँ की गई थी? आंसर करेंगे फटाफट यहाँ पे। राष्ट्रीय डाक टिकट संग्रहालय की स्थापना कहाँ की गई थी? बिल्कुल, जिनका उत्तर आ रहा है यहाँ पे ए, यानी कि मुख्य डाकघर संसद मार्ग नई दिल्ली। नोट कर सकते हैं दोस्तों, राष्ट्रीय डाक टिकट संग्रहालय दिल्ली में स्थित है और यह विश्व भर के डाक टिकटों का एक अनूठा संग्रह भी है। नोट कर सकते हैं। आंसर हमारा क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन पे आते हैं और फटाफट देखते हैं, अंतरिक्ष में किसी यान को भेजने वाला पहला देश कौन बना था? चलिए आंसर करेंगे दोस्तों। जी हाँ, अंतरिक्ष में किसी यान को भेजने वाला पहला देश कौन बना था? चलिए आंसर होगा यहाँ पे दोस्तों सोवियत संघ, रूस। नोट कर लीजिए, यूएसएसआर। नोट कर सकते हैं दोस्तों। आंसर क्या होगा? It's a D. जिनका उत्तर डी आ रहा है करेक्ट कर लेंगे। और प्लीज भाई बंधुओं, जो भी लोग देख रहे हैं एक दूसरे को शेयर कीजिए वीडियो को, ताकि और भी लोग जुड़ सकें इस 100 नंबर क्यूज में। आज 100 क्वेश्चन है, 100 क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे देकर ही जाना होगा आप लोगों को। चलिए अगला क्वेश्चन है 11, ग्लोब पर भारत की स्थिति उत्तरी अक्षांश के बीच है, किसके किसके बीच में है? आंसर कर दीजिएगा दोस्तों, 8 डिग्री चैनल 4 और 37 डिग्री चैनल 6 के मध्य में है। आंसर बी करेंगे यहाँ पे, is the right answer. Next question पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 12, भारत में स्वर्ण उत्पादन पर निम्नलिखित में से किस राज्य का लगभग एकाधिकार है? चलिए आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे, भारत में स्वर्ण उत्पादन पर निम्नलिखित में से किस राज्य का लगभग एकाधिकार है? सबसे ज्यादा यहाँ पे सोने निकाले जाते हैं, सोने की खदान है कह सकते हैं यहाँ पे। It's a C, Karnataka is the right answer. Note कर सकते हैं, it's a C, Karnataka is the right answer. Question number 13 पे चलते हैं दोस्तों, चौरी चौरा कांड संबंधित है। चलिए इतिहास से भी प्रश्न है यहाँ पे और हर टॉपिक से क्वेश्चन लेकर आया गया यहाँ पे आज, इसलिए क्वेश्चन को जरूर आंसर करेंगे यहाँ पे। चौरी चौरा कांड संबंधित है दोस्तों असहयोग आंदोलन से, is the A is the right answer. चलिए चौरी चौरा कांड इस संबंधित है, याद रखिएगा असहयोग आंदोलन से। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 14, मार्टिन लूथर को किस आंदोलन का नेतृत्व करने के लिए जाना जाता है? मार्टिन लूथर को किस आंदोलन का नेतृत्व करने के लिए जाना जाता है?
बिल्कुल यहाँ पे आंसर करेंगे दोस्तों इट्स अ बी, रंगभेद के विरोध। जी हाँ दोस्तों, करीब 1473 से लेकर चौदह सौ तिहत्तर से लेकर 1543 के मध्य में ईसाई धर्म के ये मार्टिन लूथर, जी हाँ मार्टिन लूथर जो हैं ये आंदोलन थे, सुधार करता थे। जी हाँ, और ये जर्मन भिक्षु धर्मशास्त्री भी थे, इनके बारे में थोड़ा ध्यान रखिएगा। रंग रंग भेद विरोध के ऊपर ये आंदोलन किए थे। क्वेश्चन नंबर 15 पे आते हैं। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटेन का नायक प्रधानमंत्री, आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे इट्स जी हाँ डी, जिनका उत्तर आ रहा है Winston Churchill is the right answer. जी हाँ, ब्रिटेन का नायक प्रधानमंत्री था द्वितीय विश्व युद्ध के बाद Winston Churchill is the right answer. अगला प्रश्न है यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 16, यदि राष्ट्रपति स्वेच्छा से अपना पद त्याग करना चाहे तो वह अपना त्याग किसे दे सकता है या प्रेषित कर सकता है? चलिए ये क्वेश्चन भी बता चुका हूं, चलिए आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे। यदि राष्ट्रपति अपनी स्वेच्छता पद से इस्तीफा देना चाहे तो वह अपना इस्तीफा किसको दे सकता है? बिल्कुल याद रखिएगा आंसर होगा दोस्तों यहाँ पे अपने उपराष्ट्रपति को, भारत के उपराष्ट्रपति को दे सकता है। B is the right answer, note कर सकते हैं यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखेंगे क्वेश्चन नंबर 17, निम्नलिखित में से कौन पंजाब की सीमा पर स्थित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन पंजाब की सीमा पर स्थित नहीं है? जल्दी से आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर जी हाँ 17 का आंसर क्या हो जाएगा? It's a B, Uttarakhand is the right answer. B 17 का आंसर क्या हो जाएगा? Uttarakhand is the right answer, note कर लीजिएगा, जो कि पंजाब की सीमा पर स्थित नहीं बोला गया है, आंसर करेंगे उत्तराखंड। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 18 पे चलते हैं। भारत में बॉम्बे हाई, जी हाँ बॉम्बे हाई निम्नलिखित में से किस किस लिए भली भांति जाना जाता है? आंसर करेंगे दोस्तों 18 का, भारत में बॉम्बे हाई निम्नलिखित में से भली भांति जाना जाता है। बिल्कुल आंसर करिएगा तेल अनुसंधान के लिए जाना जाता है दोस्तों। It's A is the right answer, note कर लीजिएगा A is the right answer, तेल अनुसंधानों के लिए जाना जाता है बॉम्बे हाई। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 19 पे चलते हैं। वह ब्रिटिश प्रधानमंत्री जिसके समय में भारत ने स्वतंत्रता प्राप्त की थी, वह ब्रिटिश प्रधानमंत्री जिसके समय भारत में स्वतंत्रता प्रदान की प्राप्त की थी, आंसर करेंगे दोस्तों उनका Clement Attlee. D is the right answer, D is the right answer, note कर सकते हैं Clement Attlee is the right answer. अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 20 पे चलते हैं। तुलसीदास किसके राजस्व राजत्व काल में रहते थे, यानी कि समकालीन थे? चलिए तुलसीदास किसके समकालीन थे, किसके राजा के समकालीन थे, कौन सा उस समय मुगल शासक था? बिल्कुल याद रखिएगा Akbar is the right answer, note कर सकते हैं दोस्तों, it's at B is the right answer, note कर लीजिएगा, आंसर हमारा बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे 21, निम्नलिखित में से कौन भारत का प्राचीनतम राजवंश है? राजवंशों के बारे में पूरा पढ़ा चुका हूं मैं, एक एक क्वेश्चन बता चुका हूं। देखिए सेट इतने कराए हैं, 100 सेट है आप लोग के लिए, तो जाहिर सी बात है क्वेश्चन रिपीटेशन भी होंगे यहाँ पे, तो बुरा मत मानिएगा, लेकिन नए पैटर्न के सारे क्वेश्चन हैं यहाँ पे, इसलिए क्वेश्चन बहुत कम रिपीट होगा, लेकिन रिलेटेड रहेगा, है ना, और रिपीटेड भी रहेगा, तो रिलेटेड रहेगा वो। आंसर कीजिएगा इक्कीस का। निम्नलिखित में से कौन भारत का प्राचीनतम राजवंश है? तो Maurya is the right answer, C is the right answer. Next question पे चलते हैं बाईस पे। प्रसिद्ध संत शेख सलीम चिश्ती का कब्र किस शहर में था? आंसर करेंगे दोस्तों, बिना रुके बिना कलम रोके यहाँ पे आंसर करते रहना आपको। चलिए बाईस का उत्तर कीजिएगा दोस्तों। प्रसिद्ध संत शेख सलीम चिश्ती का कब्र अजमेर शरीफ में है, नोट कर सकते हैं दोस्तों, it's a D is the right answer. जी हाँ दोस्तों, अजमेर शरीफ में है। अजमेर जो है राजस्थान का एक शहर है, जी हाँ, एक धार्मिक स्थल भी माना जाता है मुस्लिम समुदाय का। अगला क्वेश्चन है दोस्तों 23। दोस्तों इस्लाम धर्म के प्रवर्तक पैगंबर मोहम्मद का जन्म कहाँ हुआ था? एक्चुअली जल्दी से आंसर कीजिएगा, कब हुआ था, जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पे। इस्लाम धर्म के प्रवर्तक और पैगंबर मोहम्मद का जन्म हुआ था दोस्तों 570 ईस्वी में। जी हाँ, D is the right answer दोस्तों, नोट कर सकते हैं आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 24। निम्नलिखित किस अंग के द्वारा सामान्य कार्य नहीं किए जाने के कारण मधुमेह का रोग होता है? यानी कि ये बीमारी है दोस्तों, जी हाँ, किसका कमी के चलते होता है? तो इंसुलिन की कमी के चलते होता है, ये तो आपको पता होना चाहिए। लेकिन ये हमारे किस अंग के द्वारा सामान्य कार्य नहीं किए जाने पे होता है? तो जब इंसुलिन की कमी होती है तो हमारे अग्नाशय में जो कार्य होते हैं, क्षमताएं कम हो जाती हैं दोस्तों। D is the right answer. जी हाँ, इफेक्ट सबसे पहले अग्नाशय होता है। क्वेश्चन नंबर 25 पे आते हैं दोस्तों, जिप्सम का रासायनिक नाम क्या है? ये क्वेश्चन शायद बिहार दरोगा में पिछले साल भी पूछा गया है और वहां से ये क्वेश्चन उठा के लाया गया है शायद, ठीक है। और यहाँ पे आंसर क्या करेंगे? जिप्सम का रासायनिक नाम। देखिए रासायनिक नाम का भी एक अलग से वीडियो बनाया गया है आपके लिए, जी हाँ, उन सभी वीडियोस को। और अब यहाँ पे जो कुछ नए पैटर्न में बताऊंगा अभी, इसके बारे में अनाउंसमेंट आज नहीं, इसके बारे में कल अनाउंसमेंट होगा, ठीक है। और कल वीडियो जरूर आप लोग देखिएगा क्योंकि कल नए नए वीडियोस के लिए अनाउंसमेंट किए जाएंगे। चलिए, जिप्सम का रासायनिक नाम है calcium sulphate is the right answer, note कर सकते हैं दोस्तों, C is the right answer, note कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 26, चलिए क्वेश्चन नंबर 26 का आंसर करिएगा आप। अपेक्षित आर्द्रता को मापने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? जल्दी से आंसर करेंगे। अपेक्षित आर्द्रता को मापने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? बिल्कुल उत्तर सही कीजिएगा, C hygrometer is the right answer, C hygrometer is the right answer, note कर लेंगे दोस्तों। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 27 पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? चलिए सही से बताइएगा, सुमेलन वाला जो है यहाँ पे जल्दी से बताइएगा, यहाँ पे आंसर कीजिएगा दोस्तों जल्दी से।
चलिए दोस्तों आंसर करेंगे दोस्तों, यहाँ पे आंसर कीजिएगा। जी हाँ, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है यहाँ पे? तो अमरावती बौद्ध स्तूप जो है दोस्तों यहाँ पे आंध्र प्रदेश में है। जी हाँ, ये एक सुमेलन बिल्कुल सही है, बाकी सारे के सारे गलत है यहाँ पे। चलिए आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 28 पे चलते हैं। दोस्तों भारत और प्राचीन, भारत और चीन, सॉरी not प्राचीन, भारत और चीन को अलग करने वाली सीमा को क्या कहते हैं? यह क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में। जी हाँ, इसको कहते हैं मैकमोहन लाइन। नोट कर सकते हैं दोस्तों, it's C is the right answer, McMahon is the right answer. Question number 29 पे चलते हैं, फटाफट आंसर करते हैं। निकट दृष्टि दोष का सुधार किया जा सकता है, बिल्कुल किया जा सकता है, कौन से लेंस के द्वारा? आंसर करेंगे, आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे इट्स अ निकट दृष्टि दोष का सुधार किया जा सकता है। जी हाँ, कनकेव लेंस के द्वारा। इट्स द आंसर क्या होगा? जी हाँ दोस्तों, डी, कनकेव लेंस के द्वारा इसका उपचार किया जा सकता है। निकट दृष्टि दोष में हमें दूर की चीजें दिखाई नहीं देती हैं और पास की चीजें दिखाई देती हैं, ठीक है, इसलिए इसमें उल्टा होता है। दूर दृष्टि दोष में हमें दूर की चीजें दिखाई नहीं देती है, सॉरी पास की चीजें दिखाई नहीं देती हैं और दूर की चीजें दिखाई देती हैं। चलिए आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे थर्टी का, शरीर में किसके अधिक काय से कारण यहाँ पे दिल का दौरा पड़ता है? चलिए शरीर में कौन सी चीज सबसे ज्यादा अगर बढ़ती है तो उसमें दिल का दौरा पड़ सकता है आपको। आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे जल्दी से, बिल्कुल आंसर करेंगे cholesterol is the right answer, B cholesterol is the right answer, note कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, गोबर गैस प्लांट में कौन सी गैस उत्पन्न होती है? गोबर गैस प्लांट में कौन सी गैस उत्पन्न होती है? आंसर कीजिएगा दोस्तों, इट्स अ, जी हाँ आंसर कीजिएगा, गोबर गैस प्लांट में कौन सी गैस उत्पन्न होती है? फटाफट आंसर करिएगा यहाँ पे। चलिए D ammonia is the right answer, D ammonia is the right answer, जिनका उत्तर डी आ रहा है करेक्ट कर लेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पे चलते हैं। पृथ्वी सूर्य से प्रचुरतम मात्रा में ऊर्जा निम्न रूप में प्राप्त करती है, क्या प्राप्त, कैसे प्राप्त करती है, किस किस विधि से? तो जी हाँ, ऊर्जा प्राप्त होता है दोस्तों अवरक्त तथा ताप ऊर्जा। जी हाँ, नोट कर सकते हैं दोस्तों, B is the right answer, note कर सकते हैं यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पे चलते हैं। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की है? इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की है? जल्दी से आंसर करेंगे। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की है दोस्तों? फटाफट आंसर करेंगे। और हंड्रेड नंबर का सेट है यार, आप लोगों के लिए मेहनत की गई है आज यहाँ पे, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर जरूर करेंगे। थॉमसन, जी हाँ बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं आप लोग यहाँ पे, C is the right answer. अगर सी उत्तर कर रहे हैं इलेक्ट्रॉन का, जे जे थॉमसन है इनके यहाँ जो खोज करता है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पे चलते हैं दोस्तों। यहाँ पे किसी पिंड का गुणधर्म जो विश्व में अपनी स्थिति के स्वतंत्र है, आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे। जी हाँ आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे, किसी पिंड का गुणधर्म जो कि विश्व में अपनी स्थिति के लिए स्वतंत्र है, आंसर कीजिएगा इट्स अ डी सहित, नोट कर लीजिएगा D is the right answer सहित। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, ग्रेनाइट निम्न में से पाया जाता है, ग्रेनाइट निम्न में से पाया जाता है, आंसर करेंगे यहाँ पे ग्रेनाइट निम्न में से पाया जाता है अग्नेय शैल। जी हाँ आंसर सी कर लेंगे, अग्नेय चट्टानों में, C is the right answer. Question number thirty six दोस्तों, डेल्टा का निर्माण होता है, जब नदी में मुहाने पर क्या होता है? डेल्टा का निर्माण होता है जब नदी के मुहाने पर नदी प्रवाह निर्बल होती है। जी हाँ, आंसर क्या करेंगे? बी होती है यहाँ पे, B is the right answer. Question number 37 पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विशालतम रेगिस्तान है? निम्नलिखित में से कौन सा विशालतम रेगिस्तान है? जल्दी से आंसर कर दीजिएगा यहाँ पे। बिल्कुल सहारा मरुस्थल, याद है ना आप लोगों को, बहुत बार बता चुका हूँ। आंसर सी हो जाएगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 38, मध्य रात्रि का सूर्य परिघटना है। मध्य रात्रि का सूर्य एक परिघटना है, कैसी परिघटना है? बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों, संपूर्ण आर्कटिक वृत्त का परिघटना है। C is the right answer दोस्तों, नोट कर लेंगे, C is the right answer. Question number 39 दोस्तों, निम्नलिखित में से किस देश के निवासी के द्वारा सिंटो धर्म का अनुपालन किया जाता है? सिंटो धर्म का अनुपालन किया जाता है दोस्तों जापान के द्वारा। जी हाँ जी हाँ, आंसर क्या कर लेंगे? ये जापान की राजधानी टोक्यो होती है और यहाँ की करेंसी येन होती है। क्वेश्चन नंबर 40 पे आते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पे। निम्नलिखित में से कौन सी कथन यहाँ पे दोस्तों जल्दी से आंसर कर लीजिएगा, जल्दी से फटाफट आंसर कीजिएगा। यहाँ पे कौन सा कथन सत्य है जल्दी से बताएंगे यहाँ पे। बिल्कुल निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है तो आंसर यहाँ पे कीजिएगा। इनमें से एक से अधिक कथन सत्य है, जैसे कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो है यहाँ पे अध्यक्ष थे, ये तो सही है ही। और संविधान सभा के अंबेडकर का निर्वाचन पश्चिम बंगाल से हुआ था, ठीक है, ये भी सही है, कोलकाता से हुआ था, याद रखिएगा। तो एक से अधिक आंसर सही हो गया तो इसलिए ई कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन 41 पे चलते हैं। निम्नलिखित में से किस तिथि का संयुक्त राष्ट्र संघ अस्तित्व में आ गया? चलिए क्वेश्चन आया हुआ एग्जाम में। जी हाँ, किस तिथि को संयुक्त राष्ट्र संघ अस्तित्व में आ गया था? तो 24 अक्टूबर सन 1945 को। जी हाँ, आपको बता चुके हैं यहाँ पे आंसर 24 अक्टूबर 1945, बी कर लीजिएगा। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है एग्जाम में कई एक बार। चलिए क्वेश्चन नंबर 42 पे चलते हैं। सूर्य से सबसे दूर स्थित ग्रह निम्नलिखित में से कौन है? सूर्य से स्थित दूर स्थिति एक ग्रह है जो कि निम्नलिखित में से कौन है? वीडियो थोड़ा सा लेट मिलेगा आप लोग को आज, तो उसके लिए क्षमा चाहते हैं। आंसर कीजिएगा दोस्तों, 42 का आंसर हो जाएगा Neptune is the right answer, B is the right answer, Neptune is the right answer. Question number 43, ध्वनि की चाल क्या है? ध्वनि की चाल कितनी होती है? जी हाँ, 760 मिली मील प्रति घंटा। जी हाँ, ध्वनि की चाल होती है। आंसर क्या कर लेंगे? C is the right answer. अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे 44 दोस्तों, प्रोटेस्ट आंदोलन का शुरुआत किया गया था, कब किया गया था? प्रोटेस्ट आंदोलन की शुरुआत हुई थी मार्टिन लूथर के द्वारा। जी हाँ दोस्तों, आंसर कीजिएगा यहाँ पे, it's a C is the right answer, note कर लेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 45 दोस्तों, भारत में कॉफी का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? भारत में कॉफी का उत्पादन सबसे ज्यादा किस राज्य में होता है? जल्दी से आंसर करेंगे। बिल्कुल Karnataka is the right answer, B is the right answer दोस्तों, नोट कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 46, श्रीरंगपट्टनम में अंग्रेजों ने किससे पराजित किया था? चलिए श्रीरंगपट्टनम में अंग्रेजों ने किसको पराजित किया था? आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे टीपू सुल्तान को। जी हाँ, B is the right answer, Tipu Sultan को। आंसर क्या करेंगे? B is the right answer. Question number 47 दोस्तों, कंप्यूटर में जाने वाला डेटा क्या कहलाता है? जी हाँ, इसको क्या कहते हैं? कंप्यूटर में डालने वाले डेटा को इनपुट कहते हैं, जो कि जाता है वो इनपुट होता है। जी हाँ, अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे, बाइनरी चॉइस में कितने विकल्प होते हैं? बाइनरी चॉइस में सिर्फ दो विकल्प होते हैं, जीरो और वन का। ठीक है, आंसर क्या करेंगे, बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे 49, एक बाइट से कितने मूल्य निरूपित किए जा सकते हैं? एक बाइट से कितने मूल्य निरूपित किए जा सकते हैं? आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे जल्दी से फटाफट, इट्स अ डी 512, नोट कर सकते हैं दोस्तों 512। जी हाँ, अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 50, इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किसके द्वारा होता है? इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण सॉरी रूपांतरण जो होता है वो कंट्रोल प्रोसेस यूनिट के द्वारा होता है। CPU is the right answer, D is the correct answer. अगला क्वेश्चन देखते हैं, चलिए 51 पे आते हैं, फटाफट देखते हैं, अभी 50 क्वेश्चन और हैं यहाँ पे, और आंसर कीजिएगा आप लोग जल्दी से नीचे कमेंट बॉक्स में। चलिए, दो रुपए के नोट निम्नलिखित में से किसके द्वारा जारी किए जाते हैं? दो रुपए का नोट जारी किया जाता है दोस्तों भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा। C is the right answer, note कर लीजिए, भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा। C is the right answer, note कर सकते हैं। आरबीआई, आरबीआई का मुख्यालय होता है मुंबई में, अभी शक्तिकांत दास यहाँ के गवर्नर हैं। क्वेश्चन नंबर 52 पे चलते हैं दोस्तों, सूफी संतों ने किस प्रकार सांस्कृतिक समन्वय को में योगदान दिया है? चलिए आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे, it's A is the right answer, जबाने हिंदवी को बढ़ावा देकर, जबाने हिंदवी को बढ़ावा देकर। जी हाँ, आंसर क्या करेंगे, A is the right answer. Question number 53, Indian Institute of Sugar Technology कहाँ स्थित है? Indian Institute of Sugar Technology कहाँ स्थित है? जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पे, बा बिल्कुल बहुत सही, B is the right answer, B is the right answer. Kanpur में, उत्तर प्रदेश का एक शहर है कानपुर। जी हाँ, प्याज का खाने वाला योग्य भाग क्या है? प्याज का खाने योग्य वाला भाग क्या है? उसको हम लोग तना कहते हैं। जी हाँ, रूपांतरित तना है ये। B is the right answer, note कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 55, संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ है? चलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आज का एग्जाम में, संयुक्त राष्ट्र एवं खाद्य के कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो रोम, इटली का जो है शहर है रोम, वहां पर स्थित है। दोस्तों आपको बता देना चाहते हैं कि हर तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जी हाँ, आपके एग्जाम में चाहे स्टैटिक जीके का पार्ट हो या हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो या पॉलिटी हो या फिर साइंस के क्वेश्चन हो, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से रिलेटेड हो, और यहाँ पे आपको तो इस बार सिलेबस में मैथ और रीजनिंग भी रखा गया है, इंग्लिश भी है, तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा, एग्जाम की तैयारी पूरे ही स्ट्रेटजी से करना है। मैं आपको एक पार्ट पूरा कवर अप तो लगभग करा ही चुका हूँ हंड्रेड सेट देकर, लेकिन आप लोगों का काम बनता है यहाँ पे जितने सेट दिए गए हैं उसका एक एक करके एक एक दिन करके प्रैक्टिस जरूर करेंगे और उसका पीडीएफ हम आपको शेयर कर देंगे। जी हाँ, इसके YT Education के टेलीग्राम चैनल पे। जी हाँ, तो टेलीग्राम हमारा ज्वाइन कर लीजिए YT Education का जल्दी से जाके। चलिए, मदन मोहन मालवीय द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई? आंसर कीजिएगा, इनमें से अधिक है, एक से अधिक है, ठीक है, E is the right answer. जी हाँ, हिंदुस्तान, सावित्री और फ्री हिंदुस्तान, ये तीनों उनके द्वारा ही लिखी गई पुस्तक है। लीडर भी शायद है, not confirm but answer leader भी हो सकता है। क्वेश्चन नंबर 57 पे चलते हैं। बेलूर निम्नलिखित में से किस महापुरुष से संबंधित स्थान है? बेलूर किस, चलिए महापुरुष का संबंधित स्थान है बेलूर।
बिल्कुल Swami Ramakrishna Paramahamsa is the right answer, B is the right answer. चलिए आंसर करेगा B is the right answer. Next question पे चलते हैं दोस्तों। 1905 में लॉर्ड कर्जन के समय निम्नलिखित में से कौन सी घटना घटी हुई है? चलिए लॉर्ड कर्जन के समय में बंगाल का विभाजन हुआ था ना, बिल्कुल याद रखिएगा सन 1905 का बात आपको मैं बता चुका हूँ, आंसर ए हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59, निम्नलिखित में से कौन सा खेल अमेरिका के अपेक्षाकृत सबसे कम लोकप्रिय है? चलिए आंसर करेंगे यहाँ पे। जी हाँ, कौन सा खेल अमेरिका के अपेक्षाकृत में सबसे कम, यानी कि सबसे कम खेला जाता है अमेरिका में ये खेल? आंसर कीजिएगा दोस्तों, क्रिकेट नहीं खेला जाता है, बहुत कम खेला जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 60 पे आते हैं, अकबरनामा के लेखक। ये देखिए बहुत बार पूछा गया है एग्जाम में, इनफैक्ट बीपीएससी में तो खासकर बहुत बार पूछा गया है। अबुल फजल हैं, आंसर कर दीजिएगा B is the right answer. Next question पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 61, भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ? बताइए। क्वेश्चन अगर आप छोड़ने युक्त है क्या? 100 में से हम 75 नहीं 80 का कट ऑफ रख देते हैं इस बार, लेकिन कम से कम 50 लेकर आइएगा। जी हाँ, इज्जत बचा लीजिएगा भाई, 50 लेकर जरूर आइएगा आप लोग। भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ? जी हाँ, D is the right answer, D is the right answer. अगस्त 1942 में, D is the right answer, D is the right answer, note कर लेंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चलते हैं 62 की तरफ। सितारा देवी, सितारा देवी निम्नलिखित में से किससे संबंधित हैं? कथक से संबंधित है दोस्तों, नोट कर सकते हैं, कथक से संबंधित है। जी हाँ, A is the right answer, note कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 63 पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा गलत है? कौन सा जोड़ा गलत बोला गया है? यहाँ पे क्वेश्चन ध्यान से पढ़ लीजिएगा, गलत है। रामचरितमानस जो है तुलसीदास ने लिखा है, वाल्मीकि नहीं, वाल्मीकि रामायण के लेखक हैं, ठीक है। आंसर कीजिएगा 64 का। तेल और प्राकृतिक गैस आयोग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तेल और प्राकृतिक गैस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? सी उत्तर कर दीजिएगा सीधे, सी देहरादून। देहरादून किसकी राजधानी होती है दोस्तों? उत्तराखंड की होती है, ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों यहाँ पे। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे चलते हैं 65 पे। स्टेनलेस स्टील के लोहे के अतिरिक्त निम्न में से क्या होता है? स्टेनलेस स्टील के लोहे के अतिरिक्त निम्न में से क्या होता है दोस्तों? आंसर कीजिएगा, इट्स अ डी, क्रोमियम और निकेल का मिक्सर होता है। D is the right answer. Question number 66 पे चलते हैं। भारत के राष्ट्रपति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? भारत के राष्ट्रपति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? जी हाँ, राज्यपाल की नियुक्ति कर सकता है। राष्ट्रपति के बारे में कथन कहा गया है कि वह राज्यपाल की नियुक्ति कर सकता है, नहीं, ये कथन गलत है। जी हाँ, डी उत्तर गलत है यहाँ पे, क्योंकि ये एक एडमिनिस्ट्रेटिव क्या होता है, पोस्ट होता है दोस्तों। यहाँ पे आंसर क्या करेंगे, डी आंसर गलत है, ये कथन गलत है। क्वेश्चन नंबर 67 पे आते हैं। केंद्र मुख्य में निम्न में से हमें क्या मिलता है? केंद्र मुख्य में हमें निम्न में से क्या मिलता है? राज्यपाल की नियुक्ति मुख्य न्यायाधीश करते हैं, याद रखिएगा।
केंद्र मुख की निम्न में से हमें क्या मिलता है? अयस्क मिलता है। D is the right answer, note कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 68 पे चलते हैं। सुब्रमण्यम भारती किस भाषा से लेखक हैं? सुब्रमण्यम, जी हाँ, चलिए आंसर कीजिएगा। सुब्रमण्यम भारती किस भाषा के लेखक हैं? जी हाँ, जिनका उत्तर यहाँ पे बी आ रहा है, Tamil is the right answer, Tamil is the right answer, note कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 69 पे चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे आंसर कीजिएगा। पेड़ के कटाने पर जो रिंग निकलती है, जैसे पेड़ कटता है ना बीच से, तो देखते होंगे रिंग टाइप का बनता होगा, उसमें क्या पता लगाया जा सकता है उससे? बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं जो अगर उत्तर कर रहे हैं ए, यानी कि पेड़ की हम आयु ज्ञात कर सकते हैं पेड़ के रिंग से। क्वेश्चन नंबर 70 पे आते हैं दोस्तों। नीरज सी चौधरी, नीरज है ये किस भाषा के लेखक हैं? नीरज सी चौधरी जो हैं ये अंग्रेजी भाषा के लेखक हैं। It's C is the right answer. Next question पे चलते हैं 71। चंद्रमा पर निम्नलिखित में क्या प्राप्त होता है? चंद्रमा पर निम्नलिखित में से क्या होता है दोस्तों? आंसर करेंगे आवाज में कंपन सुनाई पड़ते हैं। D is the right answer, D is the right answer, note कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 72, चलिए मकराना किस वस्तु के लिए प्रसिद्ध है? मकराना किस वस्तु के लिए प्रसिद्ध है? संगमरमर। आंसर क्या कर लेंगे? D is the right answer, संगमरमर। आप भी उत्तर कीजिए, जितना जल्दी आंसर मैं कर दूं उससे पहले उत्तर कर दीजिए आप लोग। चलिए, सागर तट के निकटवर्ती स्थानों पर सागर की ठंडी हवाएं कब उठने लगती हैं? आंसर कीजिएगा दो से तीन सेकंड, दो से तीन सेकंड में। सागर तट के निकटवर्ती स्थानों पर सागर से ठंडी हवाएं कब उठने लगती हैं? बिल्कुल आधी रातों में। जी हाँ, आंसर क्या करेंगे? A is the right answer. जी हाँ, ये क्वेश्चन भी पूछा गया एग्जाम में। 74, अकबर के राजदूत नीति से किसको लाभ हुआ था? अकबर की राजदूत नीति से किसको लाभ हुआ था? जी हाँ, मुगल और राजपूतों को। जी हाँ, मुगल और राजपूतों का मैत्री संबंध बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया था। C is the right answer. Question number 75 पे चलते हैं। चैन कौन सा फसल उत्पादन में विश्व में प्रथम है? चलिए, चैन कौन सा फसल है जो कि उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान पे है? तो याद रखिएगा गेहूं है, चावल, मक्का है, ये मक्का है, मक्का और खासकर गेहूं दोनों हैं, ठीक है। आंसर हमारा सी ई कर लीजिएगा दोस्तों, एक से अधिक आंसर होगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 76 पे चलते हैं। लोहे में जंग का लगने का मुख्य कारक कौन सा है? चलिए, लोहे में जंग लगने का मुख्य कारक है ऑक्सीजन। जी हाँ, ऑक्सीजन के चलते ये होता है सबसे ज़्यादा जंग लगना। क्वेश्चन नंबर 77, यूएनओ, जी हाँ, कि उस एजेंसी का नाम बताएं जो कि बाल कल्याण के लिए कार्य कराती है। यूएनओ, जी हाँ, उस एजेंसी का नाम बताएं, जी हाँ, कि जो बाल कल्याण कार्य कराती है, यूनिसेफ। यूनिसेफ याद रखिएगा दोस्तों। जी आंसर क्या करेंगे? C is the right answer. चलिए यूनिसेफ का फुल फॉर्म लिखिए जल्दी से नीचे, इसका मैं बता चुका हूं कई एक बार।
Question number 78, Siddharth आगे चलकर बुद्ध क्यों कहलाए? सिद्धार्थ आगे चलकर बुद्ध क्यों कहलाए? जल्दी से आंसर करेंगे दोस्तों। जिस सिद्धार्थ जो है वो आगे चलकर बुद्ध इसलिए कहलाए थे क्योंकि उन्होंने सच्चे ज्ञान की प्राप्ति हो गई थी। A is the right answer, note कर सकते हैं, A is the right answer. Next question पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 79। चलिए फटाफट आंसर करते हैं। निम्न में से कौन सा केंद्रीय सरकार जी हाँ एकत्रित कराती है? चलिए थोड़ा वीडियो लेट मिलेगा तो उसके लिए क्षमा चाहते हैं दोस्तों आज के लिए। जी हाँ, निम्नलिखित में से कौन सा केंद्रीय सरकार एकत्रित कराती है? तो सीमा कर यानी कि border tax is the right answer, D is the right answer, note कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 80, जया जमायते इस्लामी, जमायते इस्लामी निम्नलिखित में से किस देश का राजनीतिक दल है? जमायते इस्लामी नोट कर सकते हैं, बांग्लादेश का एक राजनीतिक दल है दोस्तों। B is the right answer. Bangladesh की राजधानी होती है ढाका, यहाँ का करेंसी है टका, नोट कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 81 पे आते हैं। ऐतिहासिक काल में जैन धर्म के 24वें तीर्थंकर कौन थे? ऐतिहासिक काल के जैन धर्म के 24वें तीर्थंकर, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जी हाँ, महावीर स्वामी थे दोस्तों, नोट कर सकते हैं। ये एक क्षत्रिय कुल के पैदा हुए थे, एक वयस्क थे। जी हाँ दोस्तों, आंसर करेंगे जब उन्होंने अपनी महास्वामी की उपाधि ली थी। ठीक है, आंसर कीजिएगा यहाँ पे it's a B. जी हाँ, 24वें तीर्थंकर कौन थे? तो जैन धर्म के महावीर स्वामी थे। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 82 पे चलते हैं। विज्ञान के क्षेत्र में भारत ने निम्नलिखित में से कौन सी प्रगति नहीं की है? नहीं किया है इसने, भारत ने। जी हाँ, चंद्रमा पर आदमी को बसाने की तैयारी। B is the right answer, नहीं हुआ अभी तक। चलिए क्वेश्चन नंबर दोस्तों 83 पे चलते हैं। हर्षवर्धन के काल में शिक्षा की सर्वश्रेष्ठ व्यवस्था निम्नलिखित में से किस स्थान पर थी? हर्षवर्धन के काल में शिक्षा के सर्वश्रेष्ठ व्यवस्था निम्नलिखित में से किस स्थान पर थी? आंसर करेंगे दोस्तों Nalanda is the right answer, C is the right answer, Nalanda is the right answer. Next question में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 84 पे आते हैं। मच्छर निम्नलिखित में से किस रोग का वाहक नहीं है? मच्छर निम्नलिखित में से किस रोग का वाहक नहीं है? आंसर कीजिए दोस्तों यहाँ पे फटाफट 84 का। जी हाँ, ये यक्ष्मा का कारक नहीं होता है दोस्तों, डी उत्तर हो जाएगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 85 पे आइए दोस्तों, घाटे के बजट की पूर्ति कैसे की जाती है? घाटे की बजट की पूर्ति कैसे की जाती है? आंसर कीजिएगा। जी हाँ, प्रत्यक्ष कर बढ़ाकर भी और नोट छाप कर भी। ठीक है, तो एक से ज़्यादा उत्तर होंगे यहाँ पे, ई उत्तर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, E is the right answer. Next question है दोस्तों 86, दोस्तों धन विधेयक के विषय में राज्यसभा विधेयक कौन सा कथन सत्य है? चलिए धन विधेयक जी हाँ के विषय में राज्यसभा के विधेयक कौन सा कथन सत्य है? तो आंसर कीजिएगा दोस्तों, धन विधेयक राज्यसभा की स्वीकृति के बिना पारित हो सकता है। A is the right answer. Next question पे चलते हैं 87 पे, निम्नलिखित में से कौन सा नगर भिन्न है? नगर भिन्न है यानी कि अलग है। देखिए कोणार्क, दोस्तों आपको बता दें कि ये उड़ीसा में है, तंजावुर भी उड़ीसा का एक ज़िला है, तिरुपति भी उड़ीसा में है, लेकिन जमशेदपुर जो है वो झारखंड में है। डी उत्तर कर लीजिएगा जो कि अलग है, अलग से भिन्न है ये। अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे गांधी जी निम्नलिखित में से किससे प्रभावित नहीं थे? गांधी जी किन में से प्रभावित नहीं थे? आंसर करेंगे जी हाँ, उन जो प्रभावित नहीं थे उनसे, जी हाँ वो थे Lenin. C is the right answer. Next question पे चलते हैं दोस्तों 89, निम्नलिखित में से कौन सा वैदिक काल में विद्यमान नहीं हो नहीं था? आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे, जी हाँ नहीं था, नहीं बोला गया है यहाँ पे, जी हाँ ई कर लीजिएगा उत्तर दोस्तों यहाँ पे, इनमें से एक से ज़्यादा है, E is the right answer, note कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 90, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? देखिए यहाँ पे नील नदी का उद्गम स्थान विक्टोरिया झील है, ये बिल्कुल सही बात है, और बर्लिन स्वान नदी के किनारे पर स्थित भी है। पेरिस जो है नदी के तट, ये थोड़ा गलत है यहाँ पे, और यांगमी यांगसी नदी का उद्गम तिब्बत का पठार, ये भी सही कथन है। तो यानी एक से अधिक कथन सत्य दिख रहे हैं आपको यहाँ पे, तो ई उत्तर कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 91 पे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य आवश्यक तत्व नहीं है? नहीं बोला गया है, फिर से आंसर कीजिएगा यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का आवश्यक तत्व नहीं है? तो राज्यों का आवश्यक तत्व संसद नहीं है क्योंकि वो देश का होता है, ठीक है, D is the right answer. Question number 94, 92 पे चलते हैं दोस्तों, खिलाफत आंदोलन में कांग्रेस द्वारा सहयोग देने का कारण क्या था? चलिए वीडियो को एक बार लाइक और शेयर कीजिएगा, जितने लोग नए जुड़ रहे हैं प्लीज रोज शाम को 8 बजे हमारे साथ जुड़िए। यहाँ पे हर दिन की तरह रोज हम आपके लिए, जब तक आपका एग्जाम नहीं होगा ना तब तक, जी हाँ अगर भले एग्जाम कैंसिल हो जाए तो वो बात अलग है, लेकिन तब तक हम आपके लिए यहाँ पे ये मॉक टेस्ट लेकर आते रहेंगे। बाकी बिहार सरकार की यहाँ पे कृपा रहेगी तो सब कुछ ठीक है। जैसे कि अभी देखिए बिहार पुलिस का बहुत जोरों शोर से चल रहा है कि वहाँ पे पेपर लीक हुआ है, आउट हुआ है, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है सरकार को, है ना। कितने भी केस हो जाए वो फाइनली एग्जाम का सिलेक्शन करके ज्वाइनिंग कराई जाएगी। जो लोग केस कर रहे हैं उनको लास्ट में ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। जी हाँ, ये बात ध्यान रखिएगा, लेकिन जरूर आरटीआई कीजिएगा आप लोग। चलिए 92 का आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे ए, राष्ट्रीय आंदोलन के मुसलमानों का सहयोग प्राप्त करना, A is the right answer, note कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 93 पे चलते हैं, बांदीपुर वन्य विहार अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? बांदीपुर, जी हाँ नोट कर सकते हैं दोस्तों, बांदीपुर वन्य विहार कहाँ स्थित है? तो आंसर कीजिएगा Karnataka, C is the right answer. Next question पे चलते हैं 94 पे, गोरखा आंदोलन निम्नलिखित में से किसमें संबंधित है? गोरखा आंदोलन किससे संबंधित है? सुभाष घिसिंग से, नोट कर सकते हैं दोस्तों, B is the right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर 95 पे आते हैं, निम्नलिखित में से विश्व का पहला अंतरिक्ष पर्यटक बनने का गौरव प्राप्त है, किसे प्राप्त है? निम्नलिखित में से विश्व का पहला अंतरिक्ष पर्यटक बनने का गौरव प्राप्त है दोस्तों डेनिस टीटो को। जी हाँ, आंसर क्या करेंगे? D is the right answer.
चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे चलते हैं, 96 पे जाते हैं। निम्नलिखित में से पंचतंत्र किसने लिखा है? निम्नलिखित में से पंचतंत्र किसने लिखा है? ये बहुत बार क्वेश्चन बता चुका हूँ और ये बहुत बार एग्जाम में पूछा भी गया है, इसलिए क्वेश्चन आज का पैटर्न जितना भी क्वेश्चन लेकर आए हैं ना, वो रिपीटेड तो था ही, एक्सपेक्टेड भी था और इंपॉर्टेंट भी था। तो जितने ऐसी टाइप के क्वेश्चन पढ़ेंगे आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ये फायदा हो सकेगा। बीपीएससी की भी तैयारी कर रहे हैं तो ये मॉक टेस्ट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के बिहाफ में। जी हाँ, आंसर 96 का कीजिएगा Vishnu Sharma is the right answer. Next question पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 97। दोस्तों गीत सेठी किस खेल से संबंधित है? गीत सेठी किस खेल से संबंधित है? जी हाँ, नोट कर सकते हैं दोस्तों, इट्स अ डी बिलियर्ड से संबंधित है। जी हाँ दोस्तों, आंसर क्या करेंगे? डी बिलियर्ड से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 98 दोस्तों, निम्नलिखित शहरों में से किसे आईआईएम स्थित नहीं है? चलिए आंसर कीजिएगा 98 का। आईआईएम नहीं है यहाँ पे, कानपुर में, बिल्कुल कानपुर में आईआईटी है क्या? या आप बताइए हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। आईआईटी कानपुर है क्या? बिल्कुल है, D is the right answer. चलिए यहाँ पे आईआईएम नहीं है बल्कि। क्वेश्चन नंबर 99, चलिए आंसर कीजिएगा दोस्तों, ड्यूसे मार्क किस देश की मुद्रा है? ड्यूसे मार्क किस देश की मुद्रा है, करेंसी है ये? बिल्कुल आंसर कीजिएगा जल्दी से। C is the right answer दोस्तों, जर्मनी का ये मुद्रा है, करेंसी है, नोट कर लीजिएगा। और आज का ये आखिरी प्रश्न है, द टाओ ऑफ क्रिकेट के पुस्तक के लेखक कौन है? The the Tao of cricket के पुस्तक के लेखक हैं Ashish Nandi. C is the right answer, note कर लीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों आज के इस पूरे वीडियो में आपने कितने उत्तर सही किए, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हाँ 100 में यहाँ पे क्या आपने 75 क्वेश्चन सही किए हैं, तो समझिएगा कि आपकी तैयारी बहुत अच्छी है। 50 पे हैं अगर, 50 पे हैं तो समझिएगा कि तैयारी अभी और बाकी है मेरे दोस्त, आगे और तैयारी करना है, तो जिसके लिए हम आपके साथ जुड़े रहेंगे रोज शाम को 8 बजे ये वीडियो देखना आप लोग ना भूलेंगे। जी हाँ, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। और कल वीडियो जो दिया जाएगा आपको वो वीडियो जरूर देखिएगा और अपने दोस्तों में शेयर भी जरूर कीजिएगा, क्योंकि कल कुछ नए अनाउंसमेंट भी होंगे। जी हाँ दोस्तों, इंपॉर्टेंट है इसलिए। Bye bye.